So hi my YouTube family, कैसे आप सभी लोग। दोस्तों ये वीडियो है फिर से एक वीवो के लिए मैं लेके आया हूँ। इसमें दो मॉडल में लेके आया हूँ, एक Vivo Y93 Qualcomm और एक वीवो का Y91 MediaTek। ये पुराने मॉडल हैं बट अभी भी वर्किंग में है और अभी भी लोग इसको लेके घूम रहे हैं कि बन नहीं रहे हैं, सर हम क्या करें। आपको आ, मैं यहाँ पर बकों की सप्लाई बताना चाहता हूँ कि बेसिकली आप अगर इनिशियली चेक करना चाहते हैं डायरेक्टली तो कैसे चेक करें, क्योंकि बोर्नियो में कहीं इन बकों के बारे में कोई जानकारी नहीं है, कहीं लिखा नहीं होता है, क्योंकि आप इसका डायरेक्ट सोल्यूशन चाहते हैं। दूसरी बात, इसका कोई हार्डवेयर सोल्यूशन में भी कोई ऐसा नहीं बताया गया है कि कहाँ पर किधर क्या वोल्टेज आता है। हाँ, अगर इन आउट की बात करेंगे तो कुछ वोल्टेज बताए गए हैं बट वो भी कैपेसिटर्स में, पर ये नहीं बताया गया है कि वो कैपेसिटर्स बेसिकली किन कॉइलों से कनेक्टेड हैं। उसके साथ इनका कोई स्कीमेटिक नहीं है, तो कोई भी डायग्राम नहीं है, तो जिससे ये बता पाना बहुत दिक्कत की बात होती है कि भाई यहाँ पे क्या कॉइलों पर वोल्टेज आता है। तो पर ये सारी चीज़ें मैंने आपके लिए प्रॉब्लम को सोल्यूशन लेकर, बट ये प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं आप लोगों के लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ कि अगर आपके पास ये दो मॉडल्स आते हैं तो आप एटलीस्ट इन दो मॉडल के बकों की अपना डाटा बना सकते हैं और सप्लाई को नॉलेज जान सकते हैं कि क्योंकि एक मीडियाटेक है और एक क्वालकॉम है, तो कि दोनों को मैं लेकर आया हूँ। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं, तो दोस्तों हम सबसे पहले मीडियाटेक की बात करते हैं। और मीडियाटेक के अंदर अगर हम जूम करें तो मीडियाटेक के अंदर हम जूम करें तो मॉडल नंबर यहाँ पर Y91 है। तो पहले हम मीडियाटेक के अंदर जूम करेंगे, ठीक है, और सबसे पहले हम इसके कॉलों की इन्फॉर्मेशन लेंगे ताकि आपके पास एक डाटा शीट बन सके और एक अच्छा सोल्यूशन आपके पास हो। और अगर आप यही ऐसे ही विदाउट स्कीमेटिक काम करना चाहते हैं तो आप हमारे इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसके लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं seven triple zero seven three double one nine two. Okay, और दोस्तों ये गारंटी देता हूँ कि अगर आप इंस्टीट्यूट ज्वाइन करेंगे asiatelecom तो आपका फ्यूचर काफ़ी ब्राइट है, क्योंकि हम आपका साथ नहीं छोड़ने वाले जब तक कि आप ये फील्ड में हैं। दूसरी बात कि हम आपसे तीसरे दिन में लाइव पावर, चौथे दिन में लाइव सीपीयू लगवा के ही आपसे डम लेंगे, हम पांचवा दिन आने नहीं देंगे। और ईएमएमसी आपसे लाइव लगवाएंगे, सीपीयू लगवाएंगे, पावर लगवाएंगे। दोस्तों हमारा जो इंस्टीट्यूट है वो सिर्फ और सिर्फ सर्किट के बेस पे नहीं है कि कि आपको सिर्फ सर्किट डायग्राम के लालच देके आपको बुलाया जाए। हमारा इंस्टीट्यूट जो बेस है हार्ड डायरेक्ट सोल्यूशन पे बेस नहीं है तो आपको सिर्फ डायरेक्ट सोल्यूशन को मैं आपको बोलूँ कि आप ये सोल्यूशन के लिए मेरे पास आ सकते हैं। मैं आपके लिए यही कहना चाहूँगा कि अगर आप पूरा सीखना चाहते हैं और आप बहुत अपने आप को टाइम देके अपने आप को टाइम देके और एक अच्छे लेवल पे जाना चाहते हैं तो आप asiatelecom को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अगर हम यहाँ बात करें और asiatelecom में Hostel और Mess कम्प्लीटली Free है और आपको इसके लिए कोई पैसे नहीं देने, ये सारी चीज़ आपकी फ़ीस में चार्ज की जाएगी। आप इसके लिए हमें कॉल कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे दोस्तों, ये आपकी मेन पावर आईसी है, इसका नंबर है six three five seven C R V। तो ये नंबर आपको देखने को मिलेगा इसके पावर आईसी के ऊपर।
इसमें आप देख सकते हैं तो यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच और कुछ इस तरह के यहाँ पर भी कॉल्स हैं। तो इन कॉलों का अगर हम संबंध भी आपको बताएं कि ये वर्किंग क्या कर रही है, उसके साथ यहाँ पे कितने वोल्टेज आएंगे, तो सबसे पहले Coil की बात करते हैं जो हमारी आईसी से जुड़ी है। इस Coil को वीपीए बोला जाता है, जो वोल्टेज फॉर पावर एम्पलीफायर, मतलब ये किस बात का पावर एम्पलीफायर के लिए वोल्टेज बना रही है, ये नेटवर्क के लिए बनाती है। और दोस्तों अगर मैं नेटवर्क की बात के लिए यहाँ पर आप इसको बताऊँ तो मैं इसको क्रॉस करके थोड़ा सा यहाँ नेटवर्क के लिए लाना चाहूँगा, नोटिस कीजिएगा। तो आप इसको देखिए कि बेसिकली मीडियाटेक में क्या होता है, जो हमारी पीएफओ होती है, जिसको हम बेसिकली कहना तो इसको आरएफआईसी चाहिए, बट ये एक फोर जी पीएफओ है। तो ये जो हमारी फोर जी पी एफ ओ होता है, इसके जो हमारे बेसिकली यहाँ नंबर जो है अट्ठाईस उनतीस तीस, यहाँ हमारे को फोर वोल्टेज यहाँ पे मिलने चाहिए, जो कि एक से फोर वोल्टेज है, जो कि एक रिक्वायरमेंट पे मिलते हैं। और ये इसके एपीटी वोल्टेज के जिसको हम बोलते हैं। तो मीडियाटेक के अंदर एपीटी आईसी नहीं होती है, ये वोल्टेज डायरेक्टली हमें इस Coil के थ्रू मिलते हैं। तो ये Coil, इसको वीपीए Coil कहते हैं, क्योंकि क्वालकॉम के फ़ोनों में एपीटी आईसी होती है, पर मीडियाटेक के फ़ोनों में एपीटी आईसी नहीं होती है। इसका जो पावर सीक्वेंस बनता है वो हमारे Coil से बनता है। तो बेसिकली जब आप चार्जर लगाएंगे तो आपको इस Coil पे अभी वोल्टेज देखने को नहीं मिलेगा, और ये बेसिकली वोल्टेज बनते हैं आपके फ़ोन ऑन होने पर और सिम लगने के बाद, वो भी जब नेटवर्क की रिक्वायरमेंट हो। आप इसको बाईपास कर सकते हैं। तो आप इस Coil, अगर ये Coil वोल्टेज नहीं भी बना रही है तो आप इसके अट्ठाईस उनतीस तीस नंबर पर सीधे जो ये कैपेसिटर्स दिख रहे हैं, इन कैपेसिटर पर सीधे आप अपने बी बैट, जो यहाँ पर बी बैट आएगा यहाँ पर, उससे आप जंपर मार सकते हैं। तो आपको यहाँ पर चेक करना होगा कि बी बैट इधर आ रहा है किधर आ रहा है, फिर आप उसको यहाँ से जंपर मार सकते हैं। तो ये जंपर बेसिकली यहाँ पर आप दे सकते हैं। तो इसका प्रोटोकॉल पूरा कर सकते हैं, क्योंकि इस आईसी की रिक्वायरमेंट चार वोल्टेज मैक्सिमम है, जो आप उसको डायरेक्ट दे सकते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पर चलते हैं और इसके बाकी के कॉइलों को समझते हैं। आ, दोस्तों इसके कॉइलों का सेकंड Coil की अगर हम यहाँ पर बात करें तो पहला Coil तो आपने यहाँ पर देखा। तो दोस्तों जो पहला Coil होता है वो इसका वीपीए Coil है, और अगर हम सेकंड Coil की यहाँ पर बात करेंगे तो इसका सेकंड Coil दोस्तों वी प्रोसेसर हम इसको बोलते हैं, वी प्रोसेसर. तो वी प्रोसेसर एक बेसिकली आपके माइक्रो प्रोसेसर के लिए वो दिए जाने वाला एक आपका Buck वोल्टेज है, जहां आपको वोल्टेज मिलेगा। यहाँ पर आपको वोल्टेज फिलहाल चार्जर लगाने पर नहीं मिलेगा, यहाँ पे आपको वोल्टेज मिलेगा पॉइंट एट, पॉइंट नाइन इस तरह का आपको वोल्टेज देखने को मिलेगा, जो कि मैक्सिमम वन पॉइंट वन तक होगा। इसके बाद की बात करें, और ये जो जाएगा दोस्तों ये सीधा सीपीयू पर जाएगा। ठीक है, तो ये वाला जो आपका Coil है, अगर ये आपको शॉर्ट बता रहा है तो आपको पावर नहीं सीपीयू निकालना है, और सीपीयू निकालने के बाद आपको देखना है कि अगर यहाँ पे शॉर्टिंग है कि नहीं, क्योंकि मोस्ट ऑफली अब ये जो शॉर्टिंग होती है, यहाँ पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये एक लो जीआर की वजह से होती है, जिसको अधिकतर स्टूडेंट शॉर्टिंग मान लेते हैं, बट बेसिकली वो शॉर्टिंग नहीं होती। यही चीज़ें आपको समझनी होती हैं।
अब अगर तीसरी की बात करेंगे दोस्तों, तीसरी में यहाँ पर वी कोर की सप्लाई है और वी कोर में भी आपको पॉइंट एट वोल्टेज देखने को मिलेंगे, लगभग point eight, point nine, point six इस तरीके से वोल्टेज आपको देखने को मिलेंगे। ये बिल्कुल स्टेबल वोल्टेज होने चाहिए और ये भी आपका सीपीयू की ओर जाता है। अब इसके बाद अगर हम बात करें दोस्तों, इसके बाद आपको मॉडम की सप्लाई मिलती है, तो यहाँ पर भी आपको पॉइंट एट लगभग वोल्टेज देखने को मिलेंगे। मीडियाटेक के अंदर आप चार्जर लगाकर मॉडम की सप्लाई एक्टिवेट हो जाती है तो आप यहाँ पर वोल्टेज देखेंगे। यहीं अगर Qualcomm होता तो ये यहाँ पर वोल्टेज जीरो होते। अब इसके बाद बात करें दोस्तों तो इस Coil पर, ये जो Coil है, ये Coil बेसिकली आपकी हाई एलडी होती है, जिसको हम वी एस वन, जिसको हम मीडियाटेक में वी एस वन कहते हैं। यहाँ पर आपको दो वोल्ट देखने को मिलेंगे। तो ये दो वोल्टेज आपको यहाँ पर मिलना ही मिलना चाहिए। अगर ये दो वोल्टेज यहाँ पर नहीं आए हैं तो आपको आपका बूट सीक्वेंस पूरा नहीं होगा, आपका फ़ोन ऑन नहीं होगा, क्योंकि इन्हीं दो वोल्टेज के थ्रू आपके ई को एक्टिवेट किया जा रहा है। और उसी मतलब दो वोल्टेज ई को नहीं मिल रहे हैं, दो वोल्टेज एल सेक्शन को मिल रहे हैं, जो कि घूम फिर के पावर को आ रहा है और पावर अपना वी रेज सेक्शन बनाकर एल के छोटे छोटे पार्ट करके हर सेक्शन को वोल्टेज दे रहा है, जिसमें से एक ईएमएमसी और एक रैम भी हो सकता है। तो ये सारे वो आपको चीज़ें यहाँ पे समझनी पड़ेंगी। फिलहाल आपको यहाँ पे दो वोल्टेज चेक करना है। अच्छा दोस्तों, इसके बाद अगर मैं यहाँ पर चेक करूँ, कुछ यहाँ पर भी कॉइल्स हैं, हम इनकी भी बात कर लेते हैं। तो जैसे कि मैंने कहा कि यहाँ पर आपको कोई वोल्टेज देखने को नहीं मिलेगा, यहाँ पर पॉइंट एट, यहाँ पर पॉइंट एट और यहाँ पर पॉइंट एट। ये वी प्रोसेसर का है, ये वी कोड का है, ये मॉडम का है और ये वी एस वन का है। तो दोस्तों ये वाला जो Coil है, जिस आ, जो बेसिकली यहाँ पे एक आईसी लगी हुई है जिसको V S two extra buck IC कहा गया है, आठ लेग की आईसी होती है। तो यहाँ पर आपको बेसिकली 1.3 या 1.4 इस तरह के वोल्टेज देखने को मिलेंगे, जो कि V S two extra buck की एक सप्लाई होती है, जो कि हमारे मीडियाटेक के फ़ोनों में सिक्स थ्री फाइव सेवन में एक एक्स्ट्रा बक से बनती है। इसके ऊपर का जो पावर होता है वो अपना बक सिक्स थ्री फाइव एट, अगर हम बात, बहुत सारी आईसी होती है, तो अगर इसके ऊपर का जो बक बनता है तो अगर हम उसकी बात करेंगे सिक्स थ्री फाइव नाइन या और भी कई आईसी होती हैं जिसमें ये जो बक होता है ये इन्हीं कॉइलों के थ्रू बनता है। यहाँ पर अलग से कोई आईसी आपको देखने को नहीं मिलेगी। और दोस्तों इसके साथ ये जो Coil है ये बेसिकली Coil इस आईसी के लिए। अच्छा, यहाँ पर आपको ये भी देखना होगा कि इनके अलावा अगर आपका फ़ोन लोगो पर जाता है तो आपका लोगो पे आने पर अगर आपकी ई एम सी ओके, सी पी यू रिवॉल्व कर लिया, सब कुछ ओके है, तो आपको अपनी एच डी एस सी एल मतलब आई टू सी लाइन देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये जो छोटी छोटी आईसी होती है इनको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो लोग नहीं समझ रहे हैं वही चीज़ आप समझिए कि क्यों इंस्टीट्यूट में टीचर्स फ़ोन बना पा रहे हैं और आप लोग नहीं, और क्यों आपको ये चीज़ सीखना ज़रूरी है कि जब तक आप समझेंगे नहीं कि इस आईसी के अंदर एच डी एस सी एल की लाइन है और अगर ये आईसी के अंदर पानी गया तो आपका फ़ोन लोगों पर आ सकता है, क्योंकि एच डी एस सी एल एक बूटिंग की सीक्वेंस हो सकता है। तो मीडियाटेक क्या करता है जनरली हर आईसी को H D S C L directly send करता है। तो वो क्वालकॉम की तरह नहीं है। क्वालकॉम क्या करता है, एक एच डी एस एल से तीन तीन स्लेव आई सी ओ को वर्क करता है। तो ये सारे प्रोटोकॉल्स है, इसको आपको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आई होप कि आपने इसका सीक्वेंस नोट कर लिया होगा और अभी भी आपको अगर ये फ़ोन आएगा Vivo Y91 तो आप बहुत ईमानदारी से इसके सारे वोल्टेज बिना किसी डायग्राम, बिना किसी आप रिसोर्सेज से चेक कर लेंगे, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पर क्वालकॉम का। तो देखिए क्वालकॉम के आ, अगर यहाँ पे आप देखेंगे तो बक Coil आपको यहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो जो यहाँ पर आईसी यूज़ की गई है वो यूज़ की गई है पी एम फोर थ्री नाइन। तो ये आपको चेक करना है कि यहाँ पर आईसी जो है वो पी एम फोर थ्री नाइन है या नहीं। दूसरा तो दोस्तों यहाँ पर आप देखिए तो यहाँ पर भी आपको बहुत सारे कॉइल्स देखने को मिलेंगे। तो इसमें सबसे पहला जो कॉइल्स है वो कॉइल्स आपका हायर एलडीओ का Coil है, मतलब यहाँ पर आपको दो वोल्टेज चाहिए और जो वापस घूम के इस आईसी में आ रहा है और यही आपके सारे सेक्शन को एक्टिवेट कर रहा है। तो ये आपको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मीडिया टेक में हम बात करेंगे तो वी एस जो इसको वी एस वन कहते हैं और यही वी एस वन थोड़ा आ, जो बूटिंग सीक्वेंस होता है उसमें थोड़ा लेट ऑन होता है, बट यहाँ पर हम बात करेंगे तो ये सबसे पहले ऑन होने वाली सप्लाई है। अच्छा, इसके बाद अगर हम इस Coil की बात करेंगे कि हमारा उसके बाद का Coil कौन सा है, तो वी एस वन दोस्तों यहाँ यहाँ पर हमारा जो Coil है ये हमारी वी एस वन की स्विचिंग कर रहा है और यहाँ पे हमारा Coil है मॉडम का Coil है। यहाँ पर आपको वोल्टेज देखने को नहीं मिलेंगे। तो ये वोल्टेज क्योंकि आपको तो पता है मॉडम की सप्लाई चार्जिंग एक्टिवेट के टाइम नहीं आती है। तीसरे नंबर की Coil की अगर हम बात करें दोस्तों तो तीसरे नंबर की Coil हमारा कोर वोल्टेज है, वी कोर वोल्टेज इसको बोलते हैं, और यहाँ पर आपको वोल्टेज देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको दो, यहाँ पर आपको पॉइंट एट वोल्टेज मिलेंगे जो कि सीपीयू की सप्लाई है और सीपीयू के माइक्रो माइक्रो प्रोसेसर कोड के लिए यहाँ पर सीपीयू को सेंड किया जाता है ताकि सीपीयू एक्टिवेट हो सके। उसके बाद अगर दोस्तों हम इस Coil में जाएंगे तो इस Coil में भी आपको पॉइंट एट देखने को मिलेंगे क्योंकि ये मेमोरी की सप्लाई है और सीपीयू की खुद की भी मेमोरी होती है। तो ये आपको समझना है कि बेसिकली ये मेमोरी की सप्लाई पॉइंट एट सीपीयू को मिल रही है और ये मिलना ज़रूरी है, नहीं तो हमारा सीपीयू एक्टिवेट नहीं होगा। उसके बाद इन दो कॉइलों को आपस में कनेक्ट किया गया है और इन दो कॉइलों पर ए पी सी की सप्लाई है पॉइंट एट, तो ये आपको पॉइंट एट वोल्टेज यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अभी अगर इसी के बाद ए पी सी वन होता तो शायद वो आपको वहाँ पर वोल्टेज ज़ीरो होते, क्योंकि वो चा, मतलब चार्जर लगाकर नहीं आती है, वो आपकी फ़ोन ऑन कंडीशन पे आती है। अगर हम यहाँ बात करें दोस्तों इस Coil पर, तो ये Coil वापस घूम के इधर क्यों जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर आपको वन पॉइंट थ्री वोल्टेज देखने को मिल रहे हैं जो कि लोअर एल डी ओ है। तो बेसिकली कॉइलों का संबंध कुछ इस तरह से है और आपको कुछ इस तरह के वोल्टेज देखने को मिलेंगे। अपन इसको फिर से देखते हैं, आप इसको नोट कर लो। ऐसे ही मैं लगातार छोटे-छोटे वीडियो आप लोगों के लिए लेते आता रहूँगा ताकि आप लोगों को नॉलेज मिलता रहे।
देखिए तो कैसा है, यहाँ पर आपको दो वोल्टेज मिलेंगे जो कि हाई एलडीओ के हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको जीरो वोल्टेज मिलेंगे जो कि मॉडम के हैं। यहाँ पर आपको पॉइंट एट वोल्टेज मिलेंगे जो कि वी कोर, यहाँ पर भी आपको पॉइंट एट मिलेंगे जो कि आपका M E M E M memory, और यहाँ पर भी आपको पॉइंट एट पॉइंट एट, आप इसको चेक कीजिएगा, ये ए पी सी है। और यहाँ पर आपको 1.3 मिलेगा जो कि है आपका यहाँ पर, अगर मैं इसकी बात करूँ तो लोअर एल डी ओ, ठीक है। तो आप इसकी फ़ोटो खींच सकते हैं और इस सप्लाई को आप आप बहुत अच्छे से ईजिली ढूंढ सकते हैं। दोस्तों इसके अलावा अगर हम बात करें थोड़ा नेटवर्क सेक्शन की, आपको थोड़ी सी अगर डिटेलिंग दे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं थोड़े आईसी की मैं इसके साथ डिटेलिंग देना चाहता हूँ, तो कि मैं भी चाहता हूँ कि आपको वीडियो में थोड़ा सा एक्स्ट्रा और ज़्यादा से ज़्यादा मिले और एक अच्छे और एक मास्टर लेवल पे मिले। आ, दोस्तों यहाँ पर ये जो आईसी आप देख रहे हैं ये डब्ल्यू टी आर है और टू नाइन सिक्स फाइव, मतलब इसको हम कहते हैं ट्रांससीवर। आप कई लोग इसको आरएफ बोलते हैं। और दोस्तों डब्ल्यू टी आर को हर फ़ोन में या हर सीपीयू में W T R W T R नहीं कहा जाता है। डब्ल्यू टी आर बेसिकली Qualcomm में M S M C P U के साथ में आता है, तो इसका नाम है डब्ल्यू टी आर। अभी आप देखें तो मीडियाटेक में इसको डब्ल्यू टी आर नहीं कहते हैं, सैमसंग में इसको डब्ल्यू टी आर नहीं कहते हैं। डब्ल्यू टी आर एक नाम हो गया, एक हवा हो गया जिसको आप डब्ल्यू टी आर कह रहे हैं। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको बहुत अच्छा नॉलेज की ज़रूरत है, जिसमें आपको समझना है कि किस फ़ोनों में हमें डब्ल्यू टी आर बुलाना है, किस फ़ोन में हमें नहीं बुलाना है। तो ये बेसिकली आर एफ या तो हम इसको सही नाम दें तो ट्रांससीवर होता है, क्योंकि आर एफ इसको कहा जाता है। और ये हमारा फोर जी पी एफ ओ है जो आर एफ कंपनी का यूज़ किया गया है, और ये हमारा four G plus three G P F O है। फोर जी का मतलब ये हाई बैंड स्विचिंग करता है और ये मिड बैंड स्विचिंग करता है, और ये हमारा टू जी कंपनी का पी एफ ओ है जो कि लो बैंड स्विचिंग करता है। तो जितनी भी बैंडों की जो स्विचिंग स्विचिंग होती है, जो भी बैंडों का आपके रिसीविंग और ट्रांसमिटिंग होती है, वो आपके फोर जी से होती है अगर हम हाई और मिड बैंड की बात करें। और जो हमारे लोअर बैंड होता है वो हमारा टू जी से होता है, जो कि मेन एंटीना हमारा कनेक्ट होता है वो हमारा लोअर एंटीना से कनेक्ट होता है। तो बेसिकली आप देखें तो लोअर एंटीना डायरेक्टली आपके टू जी पी एफ ओ के लाइनों से कनेक्ट होता है, उसके बीच में आपको एक आर एफ स्विच देखने को मिल सकता है। या आर एफ स्विच के साथ में main antenna C P U deduction की लाइन होती है जो एक डिवाइडर सर्किट बना सकती है। बट अभी अगर यहाँ है तो ठीक है, नहीं है तो ये आपको चेक करना पड़ सकता है। इसके साथ में आपको इसमें कुछ वोल्टेज भी देखने को मिल सकते हैं, इसमें कंट्रोल जी सी पी यू के पॉइंट भी होते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। और दोस्तों ये छोटी छोटी आईसियाँ अगर आप समझना है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं इस पर एक वीडियो बनाऊंगा। तो ये जो हमारी आईसियाँ होती हैं ये बेसिकली हाँ सिर्फ बैंड पास फिल्टर नहीं होता है, इसके अलावा भी बहुत कुछ होता है। इनको हम कंबाइनर स्विचर भी कहते हैं। ये जैसे बोलते हैं ना, दो फ्रिक्वेंसी को आपस जोड़ कर, तीन फ्रिक्वेंसी को आपस में जोड़ कर एक साथ भेजना तो कंबाइनर है होती है, और जिसको हम फिल्टर कहते हैं तो इन आउट फिल्टर हो जाता है, और स्विचर जिसमें बेसिकली स्विचिंग करवाई जाती है। सो आई होप कि कैसा लगा आपको ये वीडियो और नॉलेजेबल लगा होगा, और डेली का एक वीडियो आपको मिल रहा है तो मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ऐसा वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए। और थैंक यू वेरी मच इस वीडियो को देखने के।
आठ घंटे की क्लास चलती है।
घंटे की?
बारह घंटे।
बारह घंटे होता है क्लास? तो आज आपका आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या था आज?
CPU CPU
CPU mount remount. अच्छा, किस किसने करा ये? सबने करा?
Yes sir.
एक बार करा कि बार बार करा? कोई तुक्के में लगी क्या ऐसी? तो सर ने बोला था यहाँ आपका कि तीसरे दिन पावर।
परफेक्ट। Yes sir.
तीसरे दिन पावर किस किसने करा था? सबने किया था?
Yes sir.
और चौथे दिन आपका सीपीयू।
Yes sir.
तो चौथे दिन सीपीयू सबका डन हुआ?
Yes sir.
सबका?
Yes sir.
आवाज नहीं आई?
Yes sir.
इधर?
Yes sir.
तो ये लाइट डन करके बैठे हैं आप।
Yes sir.
तो ये प्रोसेस आप कितनी बार किए हो?
सर
आज आज ईमानदारी।
जी बोलिए।
आज मैं आज मेरा तीसरा चौथा दिन है asiatelecom ज्वाइन होते हुए। आज मैंने six C six A four G mobile को सी पी यू निकाल कर और डाला, ऑन भी हो गया, ऑन बोर्ड में से निकाल कर डाला हूँ, प्रॉपर तरीके से ऑन हो गया।
कितने बार में जब रन हुआ आपसे?
ये वन टाइम में।
पहले फ़ोन चालू था?
पहले फ़ोन चालू था, ऑन था।
और आपने सी पी यू को माउंट माउंट किए?
यस।
फ़ोन फिर से चालू हो गया?
यस।
चलिए ठीक है, थैंक यू.